आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, जो आप लोगों के पास summon आ रहे हैं BOGUS ITC को लेकर और डिपार्टमेंट आपसे जबरदस्ती आईटीसी रिवर्स करा रहा है विद इंटरेस्ट विद पेनल्टी। इसके ऊपर तेलंगाना हाई कोर्ट का बहुत बढ़िया डिसीजन आया है। किस केस में? डीम डिस्ट्रीब्यूशन प्राइवेट लिमिटेड के केस में। आज हम इस केस लॉ को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। केस लॉ है क्या? असेसी है, एक पार्टनरशिप फर्म है, ठीक है ना। असेसी एक पार्टनरशिप फर्म के रूप में अपना बिजनेस करता है। अब उसे होता क्या है, अचानक एक दिन सेक्शन 70 के अंदर एक summon आता है। सेक्शन 70 के अंदर जो summon आता है उसमें ये लिखा गया है कि भाई आप लोगों ने जो आईटीसी लिया हुआ है वो बोकस फर्मों से लिया हुआ है, ऐसा लिखा हुआ आपके पास summon आया होगा, आपके केसेस में भी आया होगा। जैसे ही वो summon आता है आप डर जाते हो कि भैया ये तो मेरे को आईटीसी रिवर्स करना पड़ रहा है, जबकि आपने सारी कंडीशन सेटिस्फाई करी हुई है सेक्शन 16 की। लेकिन जैसे ही आप उस summon के रिप्लाई करने के लिए डिपार्टमेंट पहुंचते हो तो कई बार डिपार्टमेंट क्या करता है, वहां पर असेसी को बिठा लेता है और ये कहता है मैं तुम्हें तब जाने दूंगा जब पहले तुम ये आईटीसी रिवर्स कर दोगे और इसके साथ साथ इस पर इंटरेस्ट भी दे दोगे और इसके साथ साथ इस पर सेक्शन 74 के अंदर पेनल्टी भी दे दोगे। हमने पहले भी एक वीडियो बनाई और उसमें ये बात बोली कि ये सब गलत है, लेकिन आज खुद, ठीक है ना, तेलंगाना हाई कोर्ट ने डीम डिस्ट्रीब्यूशन प्राइवेट लिमिटेड के केसेस में ये डिसीजन दिया है 3 अगस्त को। और क्या कहा है जो इन्होंने रिट पिटीशन फाइल करी, इसमें इन्होंने क्या कहा, गवर्नमेंट ने क्या कहा, हाई कोर्ट ने क्या कहा, इस चीज को समझिए। इन्होंने क्या बोला कि भाई जो सेक्शन 74 सबसेक्शन 5 है वो ये कहता है कि भाई अगर असेसी चाहे तो खुद टैक्स जमा कर सकता है तो उस पर पेनल्टी कम लगाएंगे, लेकिन कोई भी डिपार्टमेंट असेसी को बाध्य नहीं कर सकता, बाउंड नहीं कर सकता कि आप ये टैक्स जमा करो। जबकि जितने भी ये summon आ रहे थे उसमें सेक्शन 74 के अंदर आपसे जबरदस्ती टैक्स जमा कराया जा रहा था। तो अगर आपने किसी केस में आपके पास summon आया है और summon आने के बाद अगर आपने अपने पीस ऑफ माइंड के लिए आपको असेसिंग ऑफिसर बार-बार परेशान कर रहा था, उस केस में आपने 2 लाख 4 लाख रुपए अगर टैक्स जमा कर भी दिया है तो अब वो आपको वापस मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर यही लिखा गया है कि इस पार्टनरशिप फर्म ने क्या करा था कि वो जो summon आ रहा था, लेट सपोज वो 1.5 करोड़ रुपए का आ रहा था कि आपको 1.5 करोड़ का आईटीसी रिवर्स करना है, तो इन्होंने क्या करा, पीस ऑफ माइंड के लिए 20 लाख रुपए जमा कर दिए, 10 लाख रुपए जमा कर दिए, जबकि कोई notice नहीं आया, सिर्फ summon आया था सेक्शन 70 में। जबकि सेक्शन 70 का जो summon होता है वो कभी भी कोई notice प्रोसीडिंग्स नहीं माना जाता सेक्शन 73 74 में। तो यहाँ पर जो हाई कोर्ट ने संज्ञान लिया और कहा कि भाई अगर आपको रिकवरी करनी है तो आप notice दो ना उसे, सेक्शन 73 में notice दो, सेक्शन 74 में notice दो। जब तक आपने कोई प्रोसीडिंग इनिशिएट ही नहीं करी तो आप कैसे इंटरेस्ट मांग सकते हो, आप कैसे पेनल्टी मांग सकते हो। तो ये जो आपने इंटरेस्ट पेनल्टी मांगी है ये गलत है, और जो आपने जबरदस्ती असेसी से टैक्स जमा कराया है वो टैक्स वापस करो और साथ में इंटरेस्ट भी वापस करो असेसी को, ऐसा यहाँ पर हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया है। तो यहाँ पर अब आपको ये बात समझनी है कि अगर आपके पास कोई summon आता है और आपको वो व्यक्ति कहता है कि भाई टैक्स जमा करो और इस पे इंटरेस्ट और पेनल्टी जमा करो, तो आप तेलंगाना हाई कोर्ट की इस जजमेंट को यूज करते हुए ये कह सकते हो कि भाई हम ये जो टैक्स और इंटरेस्ट तब तक जमा नहीं करेंगे जब तक आप हमें notice इशू ना कर दो, हमारे अगेंस्ट प्रोसीडिंग इनिशिएट ना कर दो अंडर सेक्शन 73 74। सिर्फ summon इशू करना आपका प्रोसीडिंग स्टार्ट नहीं है। summon तो सिर्फ इसलिए आता है कि हमारे को इस केस में कुछ खबर मिली है तो हमें आपके बयान लेने, आपका डेटा लेना है। लेकिन अगर आप हमसे टैक्स जमा कराते हो जबरदस्ती तो ये गलत है, ये तेलंगाना हाई कोर्ट ने बोला है। अब अगर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ क्या इस वाली जजमेंट को हमारी जो मैगजीन आने वाली है, कब आने वाली है भैया? अब अगस्त एडिशन तो आ ही गया, अब हमारा आएगा सितंबर एडिशन। तो क्या सितंबर एडिशन में हम इस जजमेंट को कवर करें? क्योंकि हमने अपने अगस्त एडिशन में भी 3-4 केस लो को डिस्कस करा था, तो अगर आप चाहते हो तो हम सितंबर एडिशन में इसे भी डिस्कस कर देंगे। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। और हाँ, अगर अभी तक मैगजीन नहीं ली है तो इन दोनों नंबर पर व्हाट्सअप कर कर आप मैगजीन ले सकते हैं, सैंपल को भी, भी ले सकते हैं। और हाँ जी, GSTR-9 और 9C के फॉर्म आ चुके हैं पोर्टल पर, तो इसलिए हमने इस संडे को सेशन रखा है, हमारा फेस टू फेस बैचेज है। तो इस संडे 15 अगस्त को 4 बजे, 3 बजे से 7 बजे तक ये सेशन है। अगर आपको ये ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। Pen drive member, Google drive member को बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। इस सेमिनार की रिकॉर्डिंग अगर अच्छे से हो जाती है तो हम पूरे इंडिया में जितने भी हमारे pen drive, Google drive member है जो 1500 से ज़्यादा हैं, सबको उसकी गूगल ड्राइव Pen Drive की आपको एक वीडियो बनाकर गूगल ड्राइव से शेयर कर देंगे, जिससे आप उसे देख लो, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अगर किसी की pen drive Google drive expire हो रखी है तो वो रिन्यू करा ले, और अगर आप हमारा Pen Drive मेंबर्स बनना चाहते हैं तो इस नंबर पर फ़ोन करें। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। इस वाले केस लोग से बहुत बड़ी राहत सभी असेसी को मिली है जिन लोगों के पास summon आते हैं। इस फेस टू फेस बैच की रिकॉर्डिंग हम कोशिश करेंगे, जो हमारा ऐप है KJ Classes का, गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, हम उस पर भी इसे डाल देंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।